हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो ग्याप्स क्लास दोस्तों बहुत अमेजिंग रहने वाली है वीडियो इस वीडियो के अंदर हमें सीखना है मल्टी प्लेक्सर का कंसेप्ट मल्टी प्लेक्सर इस वीडियो में हम सीखेंगे मल्टी प्लेक्सर का कंसेप्ट बहुत असानी से समझा दूँगा और यह कंफर्म्ड है जब आपको इस वीडियो से फायदा हो तो आपसे रहा नहीं जाएगा दो वर्ट्स के लिए कौन से दो वर्ट्स थैंक यू मेरी आप स फायदा हो लाइक करना नहीं करना आपकी मर्जी शेर करना नहीं करना आपकी मर्जी सब्सक्राइब करना नहीं करना आपकी मर्जी लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो वर्ट्स जरूर लिखना ठैंक यू और साथ साथ में किस टॉपिक पर आपको वीडियो चीए वह जरूर करना तो दोस्तों सबसे पहले हम सीखेंगे multiplexer basically होता क्या है और साथ के साथ किस टाइप का question आएगा वो समझेंगे तो दोस्तों ज्यादा time waste नहीं करेंगे वीडियो को start करेंगे multiplexer से multiplexer क्या होता है multi का मतलब बहुत सारे multi का मतलब क्या होता है स्कार और हम बहुत सारे input देंगे ध्यान से समर्ना मैं क्या बूल रहा हूं कि और हम बहुत सारे इनपूट देंगे लेकिन output एक आएगा कहने का मतलब क्या है इसको हम layman terms में समझते हैं अलग से मैं समझाता हूं लेमेंट टम्स में जिससे कि आपको असानी से समझ में आएगा suppose करो आपको या फिर suppose करो 10 computers हैं 10 computer के अंदर हमें website open करनी है क्या करनी है website open करनी है एक बंदा लिख रहा है youtube.com एक लिख रहा है facebook.com एक लिख रहा है www.thanksgaps.com हमारी website का नाम है ऐसे 10 बंदे अलगलग websites का नाम दे रहे हैं open करने के लिए मगर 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 10 के 10 बंदे अलगलग नाम लिख रहे हैं लेकिन answer कुछ और ही आ रहा है यानि कि जो answer आ रहा है वो particular एक website open हो रही है suppose करो google.com open हो रही है कहने का मतलब यह हुआ 10 बंदों ने कहा कि मेरे को अलगलग website open करके दो 10 के 10 अपने computer पर या laptop पर type कर रहे है मगर कौन सी website open हो रही है सिरफ और सिरफ एक website that is gaps that is google.com यह होता है multiplexer इसका use होता है electronics चीजों के अंदर तो simple समझ में आ गया layman time में multiplexer क्या हुआ जो भी output देंगे बहुत सारे लोग अलगलग input देंगे लेकिन output एक ही आएगा ठीक है तो यहाँ पर ध्यान देना multiplexer सीखने से पहले आपको तीन चीजे पता होनी चीए क्योंकि तीन चीजे use होएगी हमारे diagram के अंदर diagram भी बनेगा सबसे पहले तो आपको यह पता होना चीए input lines क्या पता होना चीए input lines कितनी होगी second आपको पता होना चीए output lines क्या होगी output lines and the last one is selection line selection lines तो जब हम multiplexer का diagram बनाएंगे तो हमें तीन चीजे पता होनी ज़रूरी है input lines output lines selection line input line depend करेगा question के ऊपर output जोएगी वो हमेशा one होएगी output line वन होएगी जैसे मैंने आपको example दिया लेकिन जो selection line है वो depend होएगी किसके ओपर input line के ऊपर कहने का मतलब यह अगर आपको input line दिये तो आप selection line निकाल सकते हो selection दिये तो आप input line निकाल सकते हो एक simple से formula के साथ ठीक है तो क्या समझा हमने हमने समझा multiplexer के लिए हमें तीन चीचे पता होने चीए input line selection line and output line output line हमेशा one होएगी input line selection line depend करेगी question में क्या given है तो इसके लिए हमें एक example पे चलना जरूरी है जैसे की question आ सकता है definition में बादने बताऊंगा जैसे की question आ सकता है हमारा mux बनाओ short form है mux मux कहा सकते है या फिर multiplexer multiplexer ठीक है multiplexer बनाना है हमें किसका 421 का चीए 421 का आ सकता है 1621 का आ सकता है 821 का आ सकता है right 3221 भी आ सकता है लेकिन अगर आपने सिरफ और सिरफ 421 सीख लिया तो उसके बाद किसी भी type का आएगा अराम से आप solve कर लोगे तो इस वीडियो के अंदर अगर हम 421 का multiplexer देखेंगे अगर हम सारे करेंगे तो वीडियो की duration बढ़ी हो जाएगी 821 का हम बाद में देखेंगे चीक है अब हम समझेंगे किसका 421 का 421 4 जो हो गया that is input 4 क्या हो गया हमारा input हो गया 1 क्या हो गया हमारा output हो गया ठीक है और मैंने क्या कहा था आपको तीन चीज़ें पता होने चीए multiplexer के लिए input lines output lines and selection lines एक बढ़ दिखा देता हूं क्या पता होने चीए हमें हमें ये तीन चीज़ें पता होने चीए कौन से input line output line selection line अगर input line पता होएगी तो आप selection सकते हो selection पता होएगी तो input निकाल सकते हो लेकिन output सिर्फ एक ही होएगी ठीक है तो हमें क्या करना है 421 का बनाना है 424 क्या है input 1 क्या है output हमेशा 1 ही होगा output क्योंकि multiplexer में answer सिर्फ एक ही आएगा अब धियान देना हमें selection line पता होने चीए क्या पता होने चीए selection line अब यहाँ पर हमें क्या निकालना आना चीए selection line कैसे निकालेंगे ठीक है selection line कैसे निकाली जाएगी selection line निकालने के लिए formula है 2 क्या है formula है 2 raise to power something जिससे input आ जाए ठीक है दुबारा repeat कर रहा हूँ selection line निकालने के लिए क्या formula 2 raise to power कोई power होना चाहिए जिससे कि हमारा input वाला answer आए कहने का मतलब यहाँ पर input 4 है तो हम 2 की power क्या करे जो answer 4 आएगा ठीक है ध्यान से समझो दुबारा बता रहा हूँ input कितना हमारा 4 है input is 4 input है हमारा 4 अब हमें selection निकालना है ऐसे लिख रहा हूँ selection line निकालनी है तो 2 तो base होगा 2 की power हम क्या करें जिससे की 4 आजए तो 2 की power 2 करेंगे तो कितना आजाएगा 4 आजाएगा यानि कि जो power हम कर रहे हैं this is selection line एक example और समझते हैं ठीक है suppose करो मेरे को बनाना है multiplexer बनाना है 8 की है हमारा input और one obviously क्या हो गया हमारा output अब हमें क्या निकालना है selection line क्या निकालना है selection line short form निखना हो sl तो हम क्या करें 2 की power हम क्या करें जिससे की हमें 8 मिल जए 2 की power 3 2 की power 3 कितना होता that is 8 इसका मतलब selection lines कितनी होगी 3 selection line होगी अगर फिर भी किसी student को confusion है बहुत simple एक तरीका और बताता हूँ थोड़ा सा बड़ा है input कितना है? 8 8 को बार बार 2 से divide करते जो जब तक 1 नहीं आता अगर मैं 8 को 2 से divide करूँ हो कितना आ गया? 4 आ गया अब फिर 4 को 2 से divide करा कितना आ गया? 2 आ गया फिर 2 को जो आया उसको 2 से divide करा कितना आ गया? 1 आ गया यानि कि कितनी बार divide करना पड़ा 1, 2, 3 1 आ गया तो इसका मतलब कितनी बार divide करा 3 बार तो selection line कितनी होगी? 3 होगी अगर किसी से ऐसे नहीं निकलता, कुछ students होते हैं जिनका mathematics बहुत strong नहीं है, power नहीं पता चलती तो इससे भी निकाल सकते हो, last example लोगा फिर वापस आओंगा किस पर 4 is to 1 पर, 16 to 1, 16 क्या है हमारा input 16 है, 1 क्या है, output is 1, ठीक है, अब हमें क्या निकालना है, selection line, selection lines, selection lines निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 2 raise to power, 2 raise to power, कितना आएगा, जिससे कि हमें 16 मिले, क्यों क्योंकि input 16 है, 2 की power 4, 2 की power अगर हम 4 करेंगे, तो इसका मतलब कितना हैगा, 2 raise to power 4 is 16, तो ये selection line हो गई, फिर भी confusion है, second way क्या बता है, 16, जो input है, उसको बार बार 2 से divide करो, जब तक 1 नहीं आता, ठीक है, जैसे 16 है, 16 को 2 से divide करेंगे, कितना आएगा, 8 आएगा, अब जो आया, उसको दुबारा 2 से divide कर लो, कितना आगया, 4 आगया, अभी 1 तो नहीं आ, तो दुबारा 4 को 2 से divide कर लो, कब तक करेंगे, जब तक 1 नहीं आता, 2 आगया, अब 2 को दुबारा 2 से divide कर लो कितना आगया 1 आगया रुख जाएंगे कितने बाइड करा 1 2 3 4 चार बाइड करा यानि selection 9 कितने होगी 4 हो गई ठीक है यहाँ पर भी 4 आ रहा है selection 9 4 बहुत simple very simple video की duration बड़ी हो सकती है लेकिन यह confirmed है आपको सईसे समझ आएगा और आप 2 words जरूर लिखोगे ठीक है तो हम चलेंगे हम कौन सा कर रहे थे इस वीडियो में हमें देखना है 4 is to 1 का multiplexer क्या देखना है 4 is to 1 का multiplexer तो ध्यान दो सबसे पहले तो 4 to 1 सबसे पहले तो हमें क्या करना है block diagram बनाना है block diagram क्या कहता है एक box बना दो इसके अंदर मक्स लिख दो क्या लिख दो मक्स मक्स का मतलब multiplexer input कितने है 4 के है हमारा input तो यहां से 4 lines निकाल दो 1 2 3 4 यह क्या होगे input और यह क्या answer है 1 आएगा तो यह हो गया हमारा output और 7 साथ में हमें क्या करना है selection lines दिखानी है selection line कितने होगी 4 4 कैसे आएगा 2 की पापा 2 करेंगे तो कितना आएगा 4 जैसे अभी बताया तो selection line कितने होगी 2 तो हम क्या कर देंगे यहां पर नीचे की तरफ दो selection lines बना देंगे कुछ ऐसे तो यानि कि left side पे input lines right side पे output और नीचे selection line input किससे start होता है जिल्दी बताओ input i से start होता है तो इसका नाम देदो i0 इसका नाम देदो i1 i2 i3 similarly selection किससे होता है s से selection line is s से तो यह हो गया हमारा s0 दे दिया यह हो गया s1 और यह हो जाएगा हमारा output कई बार exam में इसकी जगा output की जगा book में fb लिखा होता है मतलब वह output ही हो गया चीक है simple हो गया simple simple मैं बहुत ज्यादा detail में नहीं समझाओंगा क्योंकि मेरा purpose है इस तरीके से सिखाओं simple तरीके से आपको समझ में आजाए exam में प्रॉपर लिख करो पूरे marks मिले ज्यादा detail में जाने की जरूरत नहीं है बहुत ज्यादा electronics की चीजों में जाने की जरूरत नहीं है चीक है यहां तक clear तो यह हो गया हमारा block diagram जब exam में question आए definition multiplexer की फिर block diagram और last में एक और बने का diagram circuit diagram चीक है तो अभी हमने क्या देख लिया block diagram सीखा किसका 4 is to 1 का block diagram किसका हो गया block diagram of 4 to 1 ठीक है अब हमें क्या करना ध्यान से समझना अब जो मैं सिखा रहा हूँ वह rough work का part है इसके बाद हम final देखेंगे कि diagram कैसे बनाना होगा ठीक है अब ध्यान दो आप क्या करोगे यह रफवक में सिखा रहा हूँ रफवक का पाटा है तो इसको यह मत सोचना की exam में लिखकर आओगे रफवक सिखा रहा हूँ मैं आपको हमने लिख दिया है यहां पर selection line s1 है s0 है और यहां लिख दिया हमने कुछ भी चाहिए मत लिखो ठीक है यहां पर मैं बनाऊंगा truth table क्या बनाऊंगा truth table कितने कितने line से 2 तो truth table बनाएंगे तो क्या होगा 2 raised power 2 that is 4 यह फिर ऐसे समझो यह हमारी क्या है selection line यहां पर कितने input है input कितने 4 तो यहां पर 4 cases बनेंगे और जिन बच्चों ने पहले boolean algebra की हमारी वीडियो देखी हुई है और उसमें हमने truth table भी सिखाया था उनको उनके लिए 2 variable 2 raised power 2 is 4 तो 4 का इसका मतलब क्या करना truth table बनाना है अगर नहीं देखी तो यह boolean algebra and circuit logic gates की वीडियो आरिया आप देख सकते हो ठीक है तो अब हम क्या करेंगे यहां पर truth table बनाएंगे कितने cases बने चार क्योंकि चार input है ऐसे मानके चलो तो 4 का half कितना होता है होगे 2 बार 0 लिख दो बार 1 अब 2 का आदा कितना होता है 1 0101 डूट table आना चीए अब आपको ठीक है है यहां तक clear अब आप क्या करोगे क्या सिंपल लिखना है आपने क्या सिंपल लिखना ध्यान से समझना कि इं दोनों को आप रोड़क्त की form में लिख दो s1 s0 s1 s0 s1 s0 s1 s0 यानि क्या निकाला जिन बच्चों ने पहले कर रखा है तो मैंने क्या निकाला this is called as min term simple multiply की form में कर दिया तो बीच में dot लगा दिया dot क्या होता है multiply की form अब ध्यान दो match के अंदर किस number से multiply करते हैं फरक नहीं पड़ता जल्दी बताओ कर चुके already जो नहीं करा जिस बच्चे ने वह भी बताओ अगर maths के अंदर कौन सा ऐसा number है जिससे multiply करेंगे फरक नहीं पड़ेगा suppose 7 है 7 को हम किस number से multiply करें 7 ही आएगा simple 1 से तो उसके उल्टे को पर बार यानि की zero को पर बार तो यहाँ पर दोनों पर जीरो है दोनों पर मैंने बार लगा दिया पहले पर जीरो है बार लगा दिया दोस्तों गूलिन एलजेबरा के आपके concept clear होने चाहिए जब भी आप ये इस टाइब के question कर रहे हो multiplexer आपके gates का concept आपका max mean का concept और साथ साथ में आपका truth table का concept clear होना चाहिए चीक है यहां तक clear अब यह हो गया अब आपने क्या करना है simple क्या करना है यहां पर i0 i1 i2 i3 लिखाना तो यहां पर लिख दो साथ में i1 i0 i1 i2 i3 तो मैंने लिख दिया i0 i1 i2 i3 ठीक है और क्या करेंगे अब हम एक expression निकाल लेंगे expression यानि की जो हमारा answer आ रहा है output यह output आ रहा है तो आप f निकाल लो या simple लिख दो पहली term s1 color change करके लिखते है यह लिख रहा हूं पहला s1 dot s0 dot i0 चीक है second लिख रहा हूं s1 sorry यहां पहे 12 dash dash है s1 का dash s0 dot i1 यह सेम लिख रहा हूं s1 dot s0 dot i2 and the last one is s1 dot s0 dot i3 ठीक है यह लिख दिया अब इसके बीच में क्या लगा दो plus का sign ठीक है तो यह हमारा एक expression बन गया यानि जो output आएगा f लिख सकते हो f यह आ गया हमारा f is equal to this अब हम क्या करेंगे simple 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 क्या करेंगे circuit diagram बनाएंगे तो इस expression का हम circuit diagram बनाएंगे now we will make now we will make circuit diagram of किसका जो यह expression है हमारी यह वाली expression तो मैं लिख दिता हूं यहाँ पर दुबारा s1 का dash dot s0 का dash dot i0 plus s1 का dash s0 dot i1 plus s1 s0 i2 plus s1 s0 i3 ठीक है एक बार चेक कर लेते हैं यही लिखा हुगा है दोनों पर dash first पर dash second पर dash ठीक है perfect अब हम क्या करेंगे circuit diagram बनाएंगे बस खतम circuit diagram बनाएंगे और उसके बाद पूरे marks पक्के और दो आपके words thank you confirmed comments में मेरे को पढ़ने को मिलेंगे ठीक है तो अब हम क्या करेंगे इसका circuit diagram बनाएंगे simple यह क्या है and का पले एक and का बनाएंगे फिर and and or and last में और लगाएंगे तो पहले हम इसकी बात करते हैं हमने क्या करा simple क्या करा अच्छा यहां पर कितनी expression है ऐसे धियान रखो यह bracket लगा दो चाहिए यहां पर यह bracket यहां पर यह bracket कितनी terms है total 4 terms तो चार and के gate लगा दो तो मैंने क्या करा यह एक gate लगा दिया and का एक यह लगा दिया चार लगाने हमें ठीक है एक यह लगा दिया और एक यह लगा दिया ठीक simple अब इससे जो answer आएगा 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 बीच में क्या लगाना है और तो क्या करा simple यह इदर आ गया ये इधर आ गया, ये इधर आ गया और ये इधर आ गया, इसके बीच में क्या लगाना है और तो ये हमने और लगा दिया, ठीक है, अब जो चीज़ समझने की है तो simple हो गया, याद करा दू, बोलो हाँ, याद करा दू, बोलो हाँ, कितने input है, 4 input है, 4 end के gate लगा दो, एक output है, तो output और से निकाल दो, simple हो गया, अब main बात है, इसकी, ध्यान दो, अब आपने यहाँ पर क्या करना है, जो चीज़ समझने की है, वो क्या समझने की है, पहले का answer I0, मैंने बता था न, I0 लिखना है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पर एक I0 कर दो, पहले के साथ लिख दो I0, एक बर में पहले block diagram दिखाता हूं, block diagram से ज़्यादा clear होगा, यह देखो, block diagram में हमने पहले I0 लिखा, I1, I2, I3, same चीज़ यहाँ पर कर देंगे, पहले के साथ हम लिख देंगे I0, second के साथ लिख देंगे हम I1, फिर third के साथ लिख देंगे हम I2, and the last one के साथ क्या आगया, I3, ठीक है, यह होगी हमारी input lines, अब हमें क्या करना है, S1, S0, S1, S0 लगाना है, सब के साथ हैं, तो हमने क्या करा, यहाँ पर हमने लिख दिया S1, यहाँ लिख दिया S0, ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान दो, कुछ जगा पर डैश है, कुछ जगा पर डैश नहीं है, तो आपने क्या करना है, अब थोड़ा साइस शोटा कर देता हूँ, यहाँ से पूरी line ले आओ, यहाँ से पूरी line ले आओ, इसका मतलब S1 आ गये यहाँ पर, और S0 यहाँ पर आ जया, अब दैश भी है, तो दैश के लिए क्या करा, थोड़ा सा ऐसे करके, और यहाँ पर, बना देंगे हम, not का symbol, क्या बना देंगे, not का symbol, this is not, ठीक है, सेम चीज यहाँ पर, हम क्या करेंगे, not का symbol बना देंगे, इसको थोड़ा और सिंपल कर लेते हैं, अगर थोड़ा सा complicated लग रहा है, कुछ बच्चों को थोड़ा सा complicated लग रहा होगा, क्योंकि जैसी diagram बढ़ा होता है, complicated लगना शुरू हो जाता है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको, दुबारा से बनाता हूँ, जिससे की असान लगें आपको, छिक है, सिंपल क्या करा, अभी सिर्फ S1, S0 बनाया, अब हमें क्या करना है, पहले के साथ क्या जाना चाहिए, S1 का डैश, S0 का डैश, तो क्या करा, यह मेरा यहां तक आया, ठिक है, धियान देना मैं ने डाग कर दिया, यानि की यहां तक आ रहा है, और यहाँ पर मैंने क्या कर दिया not बना दिया this is s1 का dash ठीक है s1 dash है similarly s0 का dash यहाँ पर गए not का symbol बनाया this is s0 का dash यह उपर s1 है और यह नीचे s0 है ठीक है तो समझ जाना यह मत कहना सर्क्लियर नी है उपर s1 का dash है और नीचे s0 का dash है right अब आएंगे हम next में क्या करना है s1 का dash होना चीए s0 का नहीं होना चीए तो s यहाँ पर क्या रहा है s1 आ रहा है s1 का dash होना चीए यह करा थोड़ा सा यहाँ गए और not बना दिया अब यह किसका आ गया s1 का dash s1 का dash और s0 as it is जाएगा तो यह आ गया s0 check right second हो गया अब आएंगे third s1 as it is s0 का dash तो यहाँ से यहाँ तक यह as it is इसका मतला कौन चला गया s1 चला गया dash किस पर आएगा s0 पर तो यहाँ से हमने क्या करा इदर गया यह s0 हुआ s0 का dash ठीक है और last क्या हो गया s1 s0 as it is तो यह हो गया हमारा s1 यह हो गया हमारा s0 this is s1 और s0 बस खतम और यह final हमारा expression आ गया तो same इस expression को इस वाली expression को as it is हम यहाँ पर लिख देंगे ठीक है तो यह हमारा answer आ गया इसको मैंने as it is लिख दिया now this is the final answer ठीक है तो यह किसका बनाया दोबारा repeat कर रहा हूं कुछ बच्चों को दिक्कत हो यह s1 का dash है s0 का dash है ठीक तो यह हो गया हमारा final answer तो क्या करना है जब multiplexer का question आए सबसे पहले तो आपको definition लिखनी है फिर जो भी फिर क्या करोगे block diagram बनाऊगे फिर अगर लिखा 421 तो उसके साब से बनाना है 1621 उसके साब से 821 उसके according अभी हमने क्या सीखा अभी हमने सीखा 421 अब हम सीखेंगे definition आएगी तो कैसे लिखो गया ठीक है तो दोस्कों आधे concept सीखने से पहले एक चोटी से information देना चाहूंगा ध्यान से सुनना अगर आप computer में अपना career बनाना चाते हो तो अब हम कंटीन्यू करेंगे तो multiplexer की definition कैसे लिखोगे multiplexer इसके अंदर क्या है multiplexer क्या है it is a combination circuit क्या है it is a combination circuit तो क्या लिखा सबसे पहले it is a combination circuit ठीक है और क्या कर रहे थे input दे रहे थे output दे रहे थे selection lines थी that takes input क्या लेगा input that has input और क्या था and one output that has input and one output input था और क्या था एक output था output किस पर depend होगा selection lines पे depending upon the selection lines depending upon the selection lines that has input कितने input 2 की पावर n this is one of the most important it is a combinational circuit combinational circuit that has 2 रिस्ट पावर n इन्पूट तो की पावर n इन्पूट होगा and one output एक output होगा depending upon the selection lines यह होगी definition तो यह definition होगी हमारी multiplexer की यहां पर मैंने गल्ती दे spelling कलब लिख दी multiplexer तो उम्मीद रखूंगा आप लोगोने mistake निकाल ली होगी multiplexer ठीक है तो सबसे पहले हमने देखा multiplexer की definition हो गई अब ध्यान देना यहां पर लिखा 2 रिस्ट पावर n इन्पूट इसका मतलब जो मैंने आपको explain करा 2 की पावर n इन्पूट होगा और output सिरफ एक होगा अब यहां पर हमें block diagram बनाना है अभी जो हमने block diagram बनाना सीखा वो किसका सीखा था वो सीखा था बाद 2 रिस्ट पावर n लाइनस होगी ऐसी लाइनस बनाते बनाते यहां आ जाना यहां लिख देना टू की पावर m क्या लिख दोगे टू की पावर n और ध्यान दो यहां पर इन्पूट क्या होगा टू की पावर n और output कि और ऑउपूट तो फिरफ एक ही होगा और selection selection lines कितनी होगी यहां पर टू की पापर रहन है तो selection line होगी एन तो यहां पर आप लिख दोगे selection line ऐसे lines बना दो और एक line last minute dot dot दोबारा बना जाता हूं इसको ठीक है कैसे बना होगे simple ऐसे दो तीन lines ड्रो कर दो dot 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 कर दो last line अब यह क्या है हमारी this is input तो यहां लिख दोगे आप अच्छा यहां पर n हो गया यहां लिख दोगे i0 i1 i2 ऐसी लिख दोगे सेम यहां पर लिख दोगे s0 s1 s2 last में sn यह हो गया आपका multiplexer का block diagram उसके बाद question कैसा आएगा 421 821 1621 वो आपने जैसे मैंने सिखाया आपको 421 वो कर लिया हमने next वीडियो में हम करेंगे 16 821 फिर करेंगे 1621 तो दोस्तों अगर वीडियो से फायदा दो वर्च यह कौन से लेकिन जो आपको प्लेश दिया इसको जबूर देख लिए आपके बहुत काम आएगी एक तो कोडिंग वाली वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्शन में कैसे सी प्रोग्रामिंग क्या प्लेश दे दिया जिसे कि आपको प्रोग्रम बिल्कुल भी नहीं आएगी तो आगे अब हम कंटीन्यू करेंगे